हेलो फ्रेंड, स्वागत करती हूँ फ्रेंड आप सभी का मेरी रसोई में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। मैं लाई हूँ फ्रेंड आप सभी के लिए recipe dahi vada की। ना ही मैं इसमें सोडा डाली हूँ फ्रेंड, ना ही मैं इसमें कुछ भी डाली हूँ, फिर भी इसे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना हुआ है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा tasty है फ्रेंड। मैं इसमें डाल रही हूँ मीठी दही को, ऊपर से डाल दूँगी फ्रेंड मैं इसमें हरी चटनी, फिर मैं ऊपर से डाल दूँगी इसमें मीठी चटनी, फिर मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच मसाला जिसे मैंने खुद तैयार किया हुआ है फ्रेंड। आप ध्यान दीजिएगा, एक चम्मच डालिएगा लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच डालिएगा जीरा पाउडर, एक चम्मच डालिएगा सेंधा नमक। तीनों मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। फिर लीजिए फ्रेंड तैयार है आपका मसाला। आप इसमें छिड़क दीजिए और भी ज़्यादा tasty लगता है dahi vada. फिर मैं इसमें सर्व कर रही हूँ हरी धनिया। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना हुआ है फ्रेंड। मैं इसे आपको कट कर कर दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना हुआ है। फिर वीडियो को आप पूरे लास्ट तक से देखिएगा फ्रेंड। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कप ले लीजिएगा उड़द दाल, ये छिलटा वाला है फ्रेंड, आप बिना छिलटा वाला ले लीजिएगा। एक कप लीजिएगा मूंग की दाल। उड़द दाल को अच्छे से धो लीजिएगा और धोकर ओवरनाइट के लिए इसे रख दीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा ये फूल जाएगा। फिर मूंग की दाल को भी मैं अच्छे से धो दूँगी, इसे भी धोकर ओवरनाइट के लिए रख दूँगी। अगर आपको ज़रूरी है फ्रेंड बनाना मूंग की दाल तो आप चार पाँच घंटे में भी बनाकर तैयार कर सकते हो dahi vada दोनों दालों से। ये देखिए फ्रेंड कितना ज़्यादा फूला फूला सा है। मैं एक मिक्सर ले रही हूँ, मिक्सर में डाल रही हूँ दोनों दालों को अच्छे से डालकर मैं पेस्ट बना लूँगी। फ्रेंड सभी दालों को अच्छे से पीस लूँगी और पीस कर एक पेस्ट बना लूँगी। पेस्ट बनाने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक बर्तन। बर्तन में मैं बड़ा सा लूँगी, उसमें डाल दूँगी पेस्ट को। सारे पेस्ट को मैं डाल दूँगी और इसे अच्छे से मैं फेंट लूँगी। गो अच्छे से फेंटूँगी फ्रेंड तब तक से ये लाइट एंड फ्लफ़ी ना हो जाए। फिर आप सोच रहे होंगे कितना टाइम तक से हमें फेंटना है। फिर यहाँ पे ले लीजिएगा आप एक कटोरी, कटोरी में डाल दीजिएगा पानी। फिर एक पेस्ट को डालकर देखिएगा आप, ये ऊपर आ जाएगा। इसका मतलब आपका पेस्ट परफेक्ट तैयार है। जी फ्रेंड ऊपर आ चुका है। फिर यहाँ पे ले रही हूँ मैं एक कढ़ाई, कढ़ाई में डाल दूँगी ऑयल। ध्यान दीजिएगा गैस के फ्लेम लो रखिएगा। फिर बड़े को मैं इसमें डाल दूँगी अच्छे से, आराम से डालूँगी। फिर इसे डालने के बाद मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी गोल्डन कलर होते तक से।
सारे बड़े को फ्रेंड मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। लीजिए फ्रेंड, सारे बड़े अच्छे से तैयार है। फिर मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक गंजी। गंजी में डाल रही हूँ नॉर्मल वाला पानी है, एक चम्मच नमक स्वाद अनुसार। फिर डाल रही हूँ ताज़ी सी हरी धनिया। फिर थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच इसमें मसाला जो मैं आपको बताई हूँ तैयार की वही वाला है। अच्छे से मिक्स कर दूँगी। फिर बड़े को मैं इसमें डाल दूँगी। सारे बड़े को फ्रेंड मैं डालने के बाद मैं इसे 10-15 मिनट के लिए ढक कर रख दूँगी और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। फिर एक कप ले रही हूँ मैं यहाँ पे मीठी दही, दो चम्मच डाल दूँगी यहाँ पे शक्कर और थोड़ा सा डाल दूँगी आधा चम्मच यहाँ पे मसाला। फिर अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। फिर मैं इसे सर्व कर रही हूँ फ्रेंड बड़े को। ऊपर से डाल दूँगी मैं इसमें दही अच्छे से। फिर इसमें डाल दूँगी हरी चटनी, ऊपर से डाल दूँगी मैं इसमें मीठी चटनी। फिर मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच मसाला। लीजिए फ्रेंड, तैयार है tasty सा dahi vada. बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है फ्रेंड। अब खाने में तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, जिसे आप खाओ फट से मुंह में घुल जाए। कैसा लगा फ्रेंड आपको recipe? अच्छा लगा हो तो ट्राई कीजिएगा बनाकर और मुझे बताइए कैसा लगा। अच्छा लगा हो फ्रेंड मेरी recipe तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ फ्रेंड आप सभी के लिए और भी ज़्यादा ऐसी नई recipe लेकर। तब तक के लिए bye bye and take care. अपना ख्याल रखिएगा।